अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप जो अपनी फेसबुक Ads Cost को किस तरह से रिड्यूस कर सकते हैं। मुझे काफ़ी मैसेज आ रहे थे फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे कि हमारे जो है फेसबुक Ads Cost बहुत हाई पड़ रहा है, हमें हमारा सीपीएम हाई आ रहा है, हमारा सीपीसी हाई आ रहा है, तो इस पर आप एक वीडियो बना दें डिटेल में। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं इस पर एक वीडियो बना दूं जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप जो अपनी Facebook Ads Cost किस तरह से रिड्यूस कर सकते हैं, किस तरह से अपनी एड कॉस्ट को मेंटेन रख सकते हैं। और आप ये सीखना चाहते हैं तो आपको इस वीडियो को एंड तक देखना होगा, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। मैं गारंटी देता हूँ, आप अगर कोई मिस्टेक करोगे ये वीडियो देखने के बाद आप कभी भी मिस्टेक नहीं करेंगे। अगर आपके माइंड में कोई ऐसा क्वेश्चन होगा उसका भी आपको आंसर मिल जाएगा। तो अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो आप जो है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इसके अलावा जो है आप मेरा ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं फेसबुक पे, और आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा मैंने अपनी पेड सर्विस स्टार्ट की है फाइवर पे। अगर आप न्यू हैं Facebook Marketing में, आपको नहीं पता, बेसिक नहीं पता ना एडवांस पता है, तो आप जो है फाइवर पे जाके मेरी सर्विस बाय कर सकते हैं, तो मैं आपके लिए ऐड डन कर दूंगा। तो आप सिंपल फाइवर पे जाएं और वहाँ मेरी गिग बाय करें, तो इंशाल्लाह आपका बिज़नेस ग्रो होगा और साथ साथ मैं भी ग्रो होऊंगा फाइवर पे। तो दोस्तों, अगर आप Facebook Ads Cost रिड्यूस करना चाहते हैं तो आपके माइंड में कुछ बातें होना चाहिए जो कि मैं आपको बताऊंगा। देखें, हर इंडस्ट्री का एक अपनी एड कॉस्ट है, ठीक है। फेसबुक जो चार्ज करता है आपको वो इंडस्ट्री के बेस पे भी करता है, ठीक है। आप रियल एस्टेट का देख लें, उसकी कॉस्ट आपको हाई पड़ेगी। और इसके अलावा आप अगर ऐसी इंडस्ट्री को टारगेट करते हैं लाइक टी शर्ट होगी, उसकी कॉस्ट आपको कम पड़ेगी। ऑडियंस में भी फ़र्क होगा, क्योंकि जो रियल एस्टेट वाली ऑडियंस होगी वो थोड़ा लग्जरियस प्रोडक्ट बाय करेगी, तो इसलिए फेसबुक आपसे ज़्यादा चार्ज करेगी, क्योंकि उन्हें पता है कि आप ऐसी ऑडियंस को टारगेट कर रहे हैं जो कि एक्सपेंसिव प्रोडक्ट बाय करते हैं, तो इससे आपको प्रॉफिट ज़्यादा होगा, इसलिए फेसबुक उससे उसके बेस पे आपसे चार्ज भी ज़्यादा करता है, ठीक है। इसके अलावा आप किस फनल स्टेज पे आप टारगेट करें अपनी ऑडियंस को, top of the funnel, middle of the funnel या बॉटम ऑफ द फनल, किस आ, आप बॉटम लेवल पे, किस लेवल पे आप फनल के आप ऑडियंस को टारगेट करें, ये भी डिपेंड करता है। इसके अलावा आप गोल कौन सा अचीव करना चाह रहे हैं फेसबुक एडवर्टाइजिंग से, आप सिर्फ रीच लेके आना चाह रहे हैं वो आपको बहुत एक्सपेंसिव पड़ेगी, ठीक है। और आप इंगेजमेंट लेके आ रहे हैं उससे आप थोड़ा सा एक्सपेंसिव पड़ेगा। इसके अलावा आप अगर सेल लेके आ रहे हैं, कन्वर्जन ऐड चला रहे हैं, तो वो भी आपको थोड़ा सा एक्सपेंसिव पड़ेगा। मीन के जिस तरह आप गोल होगा उस तरह की आपको एक्सपेंसिव पड़ेगी। इसके अलावा लीड ऐड होगी वो भी आपको एक्सपेंसिव पड़ भी सकती है और नहीं भी पड़ सकती, ठीक है। और आपकी स्ट्रैटेजी अच्छी है तो आपकी कॉस्ट कम हो जाएगी। इसके अलावा ऑप्टिमाइजेशन सेटिंग है कि आप जो अपनी कंपेन को ऑप्टिमाइज़ किस तरह से करते हैं, ठीक है। तो ये भी आपकी एड कॉस्ट कम होने में बहुत बेनिफिट दे सकता है अगर आप अपनी ऐड को, अपनी कंपेन को अच्छी तरह ऑप्टिमाइज़ करें।
और दूसरा ये है कि आप जो है अपनी जो टारगेटिंग है वो उससे नैरो रखें। नैरो मीन कि आप स्पेसिफिक करें जो आपकी प्रोडक्ट में इंटरेस्टेड है उनको आप अपना ऐड दिखाएं, जो बाकी है उनको ऐड ना दिखाएं। ये होता है जब आप फनल मार्केटिंग कर रहे होते हैं ना तब होता है। अगर बॉटम ऑफ द फनल या मिड ऑफ द फनल बात कर लें तब जो आप नैरो टारगेटिंग करें, इससे जो आपको कंपटीशन भी आपका कम हो जाएगा और रिड्यूस जो आपकी कॉस्ट है वो भी कम हो जाएगी। इसके अलावा पहले कहा जाता था कि आप जो है top of the funnel narrow targeting करें, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप जब कोल्ड ऑडियंस को टारगेट कर रहे होते तो आप ब्रॉड ऑडियंस रखें, ठीक है। जब से iOS 14 अपडेट आया आप जो है अपनी कोल्ड ऑडियंस को ब्रॉड रखें, ठीक है। और दूसरा जो है आप ये देखें कि आपकी ऑडियंस ओवरलैप तो नहीं हो रही। मीन कि आप अगर दो एक ऐड दो एड सेट बना रहे हैं तो आप देखें कि कहीं उन दोनों की ऑडियंस ओवरलैप तो नहीं हो रही। अगर ओवरलैप हो रही है तो आप उसको एक्सक्लूड कर सकते हैं। ये आपने लाजमी ध्यान रखना है। इस पर मैंने वीडियो बनाई हुई है, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, ठीक है। जो भी इस वीडियो से लिंक करती होंगी वीडियोस वो आपको डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। ऑडियंस ओवरलैप पे मैंने वीडियो बनाई हुई है इस पर, तो आप जो है इस डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा। दूसरा ये है कि आप बिड लो भी कर सकते हैं और हाई भी कर सकते हैं। मीन कि अगर आप ऐसी ऑडियंस को टारगेट करें, लो इंटेंशन ऑडियंस है, मीन के लो इंटेंशन ऑडियंस वो होते हैं जो कि कोल्ड ऑडियंस होती है, वो अभी आपको नहीं जानती, आपके प्रोडक्ट में इतना इंटरेस्टेड नहीं होगा, ठीक है, आपकी ब्रांडिंग नहीं हुई होगी, तो उसके लिए आप अपनी बिड को लो रखें, ठीक है। जब आप देखें कि आपका रिजल्ट आ रहा है, जब आप रीमार्केटिंग कर रहे होंगे तो आप बिड को हाई कर सकते हैं, क्योंकि आपको पता है जितनी मैं बिड हाई करूंगा उतनी अच्छी मेरे पास सेल आएगी। तो इस लिहाज से जब आप रीमार्केटिंग कर रहे हो तो अपनी बिड को आप हाई रखें। बाय द वे जब आप लो इंटेंशन ऑडियंस को टारगेट कर रहे हो तब जो है आपने लो रखनी है, मीन कि आपने अपनी बिड को कंट्रोल रखना है, बिड कैप लगानी है आपने। इसके अलावा फेसबुक पिक्सल हो गया, आपने फेसबुक पिक्सल बहुत ज़रूरी है आपके लिए, वो आपने ज़रूर इंस्टॉल करना अपनी वेबसाइट पे। इससे आपको मालूम हो जाएगा कौन सा प्लेटफॉर्म आपके लिए बेस्ट काम करे। मीन के आप इंस्टाग्राम से ऑडियंस लेके जा रहे हैं अपनी वेबसाइट पे, आप फेसबुक से लेके जा रहे हैं, गूगल से लेके जा रहे हैं, तो इससे मालूम हो जाएगा कौन सा प्लेटफॉर्म आपके लिए बेस्ट काम कर रहा है, कौन सा आपके लिए ज़्यादा सेल जनरेट कर रहा है। तो ये आपने ज़रूर इस्तेमाल करना फेसबुक पिक्सल, इससे आपको काफ़ी बेनिफिट मिलेगा कि आपका जो है पिक्सल किस तरह से आप जो है अपनी कॉस्ट को रिड्यूस कर सकते हैं, ये पिक्सल आपकी हेल्प कर सकता है इसमें। इसके अलावा आप क्लिक थ्रू रेट जो है, ठीक है, और कन्वर्जन रेट है, ये भी डिफरेंट बिग डिफरेंस डालता है आपके आरओआई में। मीन का अगर आपका क्लिक थ्रू रेट ज़्यादा है या माइनर है, इससे भी आपकी ROI return on investment, mean कि जो आपने इन्वेस्टमेंट करी होगी वो नेगेटिव पॉइंट में जाएगी। और कन्वर्जन रेट क्या आ रहा है आपका, मीन के आप की सेल किस तरह से आ रही है, सौ लोगों में से आपका कन्वर्जन रेट कितना आ रहा है। अगर सौ लोगों में से दस लोग आपका प्रोडक्ट बाय करते हैं, आपका आर ओ आई अच्छा आएगा, तो इसका मतलब कि आपका रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट बहुत अच्छी है, आपका क्लिक थ्रू रेट ज़्यादा आ रहा है, तभी आप कन्वर्जन रेट भी ज़्यादा आएगा। जितने चांस ज़्यादा होंगे क्लिक थ्रू रेट के, उतने चांसेस ज़्यादा होंगे कन्वर्जन रेट हाई होने के। और आप शुरू से ही आप ऐसी कोई क्रिएटिविटी यूज़ कर रहे हैं, कोई ऐड ऐसा यूज़ कर रहे हैं, कोई इमेज ऐसा यूज़ कर रहे हैं जिसका क्लिक थ्रू रेट कम आ रहा है, ठीक है, फिर वो कन्वर्जन रेट उसका क्या होगा। तो इसलिए ये भी आपने ध्यान रखना है कि आपने अपने जो ऐड क्रिएटिव है ना, उससे आपने टेस्ट करना है कि कौन सा ऐड क्रिएटिव आपके लिए बेस्ट काम करे। मीन कि आप क्राउजल ऐड टेस्ट करें, आप इमेज ऐड टेस्ट करें, ठीक है, डिफरेंट फॉर्मेट है फेसबुक ऐड के, आप वो यूज़ करें, उससे आपको मालूम हो जाए कि कौन किसका क्लिक थ्रू रेट ज़्यादा है, कन्वर्जन रेट आपके लिए कौन ज़्यादा आपको दे रहा है। ऐसा भी हो सकता है कि जिसका क्लिक थ्रू रेट बहुत ज़्यादा हो लेकिन उसका कन्वर्जन रेट कम हो, ऐसा भी हो सकता है कि जिसका क्लिक थ्रू रेट कम हो लेकिन उसके कन्वर्जन रेट ज़्यादा हो। तो आपने डिसाइड करना है कौन सा आप रखना चाहते हैं। और दूसरा जो है लास्ट नॉट द लिस्ट, आप जो है अपनी ऐड अगर बनाना चाहते हैं, ठीक है, तो आप कोशिश करें वीडियो ऐड बनाएं, ठीक है। वीडियो ऐड जब आप बनाएंगे उससे जो है आपके इंप्रेशन बहुत अच्छे आएंगे, क्योंकि ट्रेंडिंग फॉर्मेट है, आजकल सिर्फ वीडियोस ले दो लोग देखना पसंद करते हैं मोस्टली लोग, ठीक है। इससे जो आपकी सीपीसी कम हो सकती है। वीडियोस एड्स का ये भी बेनिफिट है, आप उससे दोबारा रिटारगेट कर सकते हैं कितने परसेंट लोगों ने आपका ऐड देखा है, कितने लोगों ने नहीं देखा, ठीक है। इससे जो है पूरा फनल बना सकते हैं आप वीडियो एड्स से। तो आप कोशिश करें अपना एड्स वीडियो ऐड बनाएं और बहुत अट्रैक्टिव बनाएं, ठीक है। काफ़ी लोग मेरे पास मैसेज करते हैं जिनकी एड कॉस्ट हाई होती है, तो उनका बैक एंड पे जो रीज़न होता है वो यही होता है कि वो आ, उनका एड क्रिएटिव बिल्कुल ही अच्छा नहीं होता, या उनका एड कॉपी अच्छी नहीं होती जिसको पढ़ के लोग एक्शन लें, या उनका कॉल टू एक्शन नहीं होता। तो इस वजह से जो है उनकी सीपीसी हाई आ हाई आ रही होती है और इंप्रेशन कम आ रहे होते हैं, ठीक है। तो आपने ये लाजमी देखना है कि आप वीडियो ऐड अगर बना सकते हैं तो वीडियो ऐड बना लें, अदरवाइज़ आप टेस्ट कर लें कि कौन सा ऐड क्रिएटिव आपके लिए बेस्ट काम करेगा, कौन सा ऐड फॉर्मेट आपके लिए बेस्ट काम करेगा, उसके अकॉर्डिंग आप अपनी एड्स को डिज़ाइन करें। तो ये थे तरीके कुछ जिससे जो अपनी एड्स को आप कम कर सकते हैं, अपनी एड कॉस्ट को कम कर सकते हैं, ठीक है। और इसके अलावा अगर आपको कुछ समझ नहीं आता तो आप जो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में मेरे से पूछ सकते हैं, और इस वीडियो को आप लाइक ज़रूर कर दें और इस चैनल को भी आप लाजमी सब्सक्राइब कर दें।